So hey guys, welcome to Infallible Study. और जो बच्चे 9, 10th, 11, 12th में हैं उन सारे ही बच्चों के साथ ये सेम प्रॉब्लम्स हैं। हालांकि मैं इसको प्रॉब्लम नहीं बोलूंगा, ये प्रॉब्लम नहीं है, ये वो काम है जो उन बच्चों को अपने डेली रूटीन के साथ करना पड़ता है। स्कूल जाना पड़ता है, ट्यूशन या कोचिंग क्लासेस जाना पड़ता है, क्लास वर्क कंप्लीट करना पड़ता है, होमवर्क कंप्लीट करना पड़ता है, पुराने टॉपिक्स का रिवीजन करना पड़ता है और प्लस आने वाले टेस्ट और नोट्स को भी प्रिपेयर करना पड़ता है गाइस। इसके साथ कैसे टाइम को मैनेज करना चाहिए, इस चीज को आज हम इस वीडियो में सीखेंगे गाइस। देखो, ये सब तो हमें करना ही करना है, कंपलसरी है, बट इनको किस तरह से किया जाए ताकि हम टाइम को सेव कर पाए, ताकि वो टाइम हम अपनी स्टडी में और दे पाए और 95 प्लस स्कोर कर पाए गाइस। सो इन्हीं से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। सो सबसे फर्स्ट पॉइंट जो हमारा निकल कर आता है वो ये है कि चूज अ राइट बुक। अब सबसे पहली चीज यहां पर लिखा हुआ है राइट बुक कौन सी होती है, यानी तुम्हारे लिए सही बुक कौन सी है। तुम्हें क्या लगता है? कुछ बच्चों को नोट्स में प्रॉब्लम होती है, वो नोट्स से रिलेटेड बुक्स बाय करते हैं। कुछ बच्चों को कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम होती है, वो कीवर्ड्स की बुक बाय करते हैं। कुछ बच्चे क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए बुक बाय करते हैं। कुछ बच्चे अलग-अलग चीजों के लिए बुक्स को बाय करते हैं। और सबसे इंटेलिजेंट या कह लो लेजेंड बच्चे तो वो होते हैं जो हर तो चीजों के लिए अलग-अलग बुक्स को बाय करते हैं। गाइस, इन सब का सोल्यूशन एक ही चीज है, तुम्हारे पास कौन-कौन सी चीजें होनी चाहिए किसी एक पर्टिकुलर बुक में, पहले तो इस चीज को समझ लेते हैं। तुम्हारे पास जो सबसे पहला होना चाहिए वो होना चाहिए नोट्स, यानी तुम्हारे जो भी बुक स्टडी कर रहे हो उसमें एक प्रॉपर कीवर्ड्स या रिवीजन नोट्स या कुछ भी एक प्रॉपर नोट्स टाइप का होना चाहिए। इसके अलावा सारे टाइप्स के क्वेश्चन उसमें होने चाहिए, हर टाइप के क्वेश्चन, चाहे वो एमसीक्यूज हो, शॉर्ट आंसर हो, लॉन्ग आंसर हो, असर्शन रीजनिंग हो, केस स्टडी क्वेश्चन हो, कुछ भी वो होने चाहिए। प्लस उसमें अगर टॉपर की नोट्स भी आ जाए तो बहुत अच्छी बात है गाइस। इसके अलावा real life example, that is one of my favourite. Yes, किसी भी बुक में अगर तुम्हें रियल लाइफ एग्जांपल मिल जाए ना गाइस, तो उस बुक को तो बिना सोचे समझे बाय कर लेना चाहिए। स्कूल में टीचर्स पढ़ा सकते हैं, रियल लाइफ एग्जांपल्स दे सकते हैं, बट बुक्स में मिलना थोड़ा मुश्किल है। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि अगर तुम्हें ये सारी चीजें किसी एक बुक में मिल जाए, यस, और मैं एक ऐसी ही बुक को जानता हूं जिसके बारे में मैं तुम्हें अभी बताऊंगा, और एग्जैक्टली उस बुक की बात करें so that is EduCart. Yes, EduCart की जो ये बुक है दैट इज रियली अमेजिंग, बहुत ज्यादा अमेजिंग है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि इन्होंने अपने बुक्स में एक पूरा एक कंबाइंड पैकेज निकाला है साइंस, मैथमेटिक्स, इंग्लिश और सोशल साइंस का। यस, ये चारों सब्जेक्ट्स का कंबाइंड चार बुक का कॉम्बिनेशन है जो बहुत अच्छे प्राइस रेंज पे है। मैं भी बताऊंगा कहां से बाय करना। प्लस यहां पे इस बुक में तुम्हें रियल लाइफ कॉन्सेप्ट देखने को मिल सकते हैं गाइस। यस, स्कूल में टीचर्स को पढ़ाना बहुत ईजी होता है, स्टिल वो लोग पूरी तरह से बच्चों को रियल लाइफ एग्जांपल्स नहीं दे सकते। साइंस के टीचर तो फिर भी देते हैं, बट मैथ, एसएसटी और इंग्लिश, इनके टीचर कभी भी तुम्हें रियल लाइफ एग्जांपल्स नहीं दे सकते। ज्यादा से ज्यादा देंगे तो क्लास टेंथ मैथमेटिक्स के ट्रिग्नोमेट्री में दे सकते हैं और कहीं भी नहीं। बट गाइस इन बुक्स की बात करो ना तो this books are really amazing. मैं खुद पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि ये बुक्स बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से रियल लाइफ एग्जाम्पल को एक्सप्लेन करते हैं और हर टॉपिक में, हर चैप्टर के पहले इन्होंने बता रखा है कि इस चैप्टर में कौन-कौन से रियल लाइफ एग्जाम्पल्स को इंक्लूड किया जा सकता है, उसको प्रॉपर एक्सप्लेन किया है विद फिगर, जो कि एक बहुत अच्छा पॉइंट है किसी भी बुक के लिए। तो उसके लिए मतलब अगर मैं कहूं तो उस बुक के लिए मैं इस बुक उस पॉइंट्स के लिए उस अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैं इस बुक को 10 पॉइंट देना चाहूंगा। प्लस इसके अलावा यहाँ पर फुल प्रैक्टिस पेपर मिलेगा तुम्हें, यानी एनसीईआरटी के क्वेश्चन मिलेंगे, previous year question paper, uh, questions मिलेंगे, प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं। इसके अलावा तुम्हें इसमें एमसीक्यूज, मतलब जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन तुम्हारे 2022 एंड 23 वाले एग्जाम में आने वाले हैं, ये सारे तरह के क्वेश्चन तुम्हें इसमें मिल जाएंगे गाइस। मतलब बेस्ट बुक है किसी भी सब्जेक्ट की प्रैक्टिस के लिए गाइस। तो मेक श्योर इसको बाय कर लेना। और सबसे अच्छी बात, इस बुक से रिलेटेड एक चीज मैं और लास्ट में बताऊंगा कि तुम इसको कहां से बाय करोगे तो तुम्हें 50% जो है वो ऑफ मिल जाएगा इन बुक्स पे। या चलो बता ही देता हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इन बुक्स को तुम अमेज़न से या जो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा यहां से बाय कर सकते हो और एग्जैक्टली हर बुक पे देखो तुम्हें 50% का ऑफ मिल जाएगा गाइस। यस, और ये जो बुक है जो कॉम्बिनेशन की मैं बात कर रहा था दैट इज 1597 में तुम्हें कंप्लीट बुक मिल जाएगी। मेक श्योर बाय कर लेना, जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वहां से बाय करना, तो ये ऑफर तुम्हें देखने को मिल जाएगा गाइस। अच्छा, पहला पॉइंट तो हमें समझ में आ गया कि हमारी बेस्ट बुक कौन सी बाय करनी है, है ना। सेकंड पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, don't waste tool school time. अच्छा, स्कूल टाइम में बच्चे टाइम को वेस्ट कैसे करते हैं, सबसे पहले तो ये समझो। कोई खाली पीरियड है, बच्चों ने मस्ती करना शुरू कर लिया। यस, प्रॉपर मस्ती करते हैं बच्चे, प्रॉपर। मैं छोटा था मैं भी करता था। इसके अलावा जब स्कूल में कोई टीचर पढ़ाते हैं, उनकी बात अगर नहीं समझ में आती है तो वो पूरा पीरियड एज इट इज सोने में, इधर उधर करने में पूरा स्पेंड कर देते हैं, पढ़ाई नहीं करते। ये दोनों चीजें समझनी पड़ेंगी तुम्हें। अगर कोई पीरियड तुम्हारा खाली है तो make sure at least 35 to 40 minutes का तो वो पीरियड होगा ही होगा। अगर तुम अपने घर वाले किसी भी काम को, किसी भी टॉपिक को जो तुम घर पे पढ़ने का सोच के रखे हो, उसको अगर उस 40 मिनट्स में तुम स्टडी कर लो तो सोचो तुम्हारा ये 40 मिनट्स जो है वो सेफ हो जाएगा और घर पर तुम इसकी जगह अपनी सेल्फ स्टडी कर पाओगे।
यस, घर पे सेल्फ स्टडी कर पाओगे और अपने मार्क्स को और ज्यादा बूस्ट कर पाओगे। ये तो चलो इजीली कर लोगे भाई। अगर स्कूल में टीचर समझा रहे हैं और नहीं समझ में आ रहा तो क्यों नहीं समझ में आ रहा, इसके दो रीजन है। तुम्हारे पास अल्टरनेटिव है। पहला, तुम अपने कोचिंग या ट्यूशन टीचर से समझ लोगे। सेकंड, तुम यूट्यूब से समझ लोगे। बट ऐसा करने की जरूरत ही नहीं है। तुम जब स्कूल में टीचर पढ़ा रहे हैं वो कॉन्सेंट्रेट करो और ऐसा सोच लो कि तुम्हें यही समझकर इस टॉपिक को खत्म करके ही घर जाना है। इससे क्या होगा, तुम्हारे घर का पूरा टाइम सेव होगा। गाइस देखो, टाइम सेव हो गया, वो सारी चीजें स्टार्टिंग में जो लिस्ट थी वो सब मैनेज हो जाएगी। इसलिए मैं टाइम सेविंग ट्रिक्स बता रहा हूँ, ट्रिक्स बता रहा हूँ कि कैसे तुम टाइम को सेव कर सकते हो अपनी डेली रूटीन में। बात समझ में आई? यानी जब स्कूल में जब टीचर पढ़ाएं और चीजें ना समझ में आए तो मेक श्योर कि जितनी भी कोशिश है वो सारी चीजें लगा दो उस चीज को समझने के लिए। क्लियर? नाउ नेक्स्ट पॉइंट में बढ़ते हैं कि छुट्टी का दिन कैसे यूज करें। मैक्सिमम बच्चे छुट्टी का यूज करते हैं स्लीपिंग के थ्रू। वो पहले ही कह देते हैं घर में कि कल मेरी छुट्टी है और मैं सुबह 10 बजे से पहले नहीं जगूंगा। यस, मैं भी करता था, कोई बड़ी बात नहीं है, कर लेना चाहिए। बट स्टिल इसके साथ टाइम को यूटिलाइज कैसे करना है। जो ये छुट्टी का दिन होता है ना, ये तुम्हारे किसी भी एकेडमिक लाइफ का या किसी भी प्रिपरेटरी टाइम का बहुत इंपॉर्टेंट टाइम होता है। क्यों? क्योंकि इस दिन छुट्टी है। तुम इस दिन चाहो तो किसी भी एक टॉपिक पर, किसी भी एक सब्जेक्ट पर 4 टू 5 क्या 6 आवर्स तक दे सकते हो और इतने आवर में वो टॉपिक 100% तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा। बात समझ में आई गाइस? यही वो दिन है जिस दिन तुम एक लॉन्ग स्टडी और अच्छे से स्टडी कर सकते हो। बट कैसे करना है मैं ये भी समझाऊंगा, किसी भी चीज को छोड़ूंगा नहीं। अगर बीच में ना समझ में आए, अच्छा पहले तो मुझे ये चीज बताना कि क्या ये वाला काम छुट्टी वाले दिन तुम करते हो या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। इसके लिए तुम एक काम कर सकते हो, एक सेपरेट टाइम टेबल बनाओ। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि अगली छुट्टी तुम्हारी संडे को है, ठीक है, संडे को तुम्हारी छुट्टी है, तो संडे से पहले सैटरडे आएगा, सैटरडे को बैठो और संडे को पूरी तरह से प्लान करो। यस, पूरी तरह से प्लान करो कि तुम्हें कौन सा सब्जेक्ट स्टडी करना है, उस सब्जेक्ट में कौन सा टॉपिक स्टडी करना है और कौन सी बुक प्रेफर करनी है। हालांकि मैंने एक बुक बता ही दी है, उस बुक से ही क्वेश्चन को फॉलो करोगे तभी बहुत अच्छी बात है, दैट इज EDUCART। ठीक है, तो यहां से बुक्स ले लो और बुक्स में उस चीज को लगातार छुट्टी वाले दिन बैठकर पूरी तरह से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर लो। इसके अलावा छुट्टी के दिन तुम आउटडोर के लिए भी जा सकते हो, मूवीज देख सकते हो, वो सब एक अलग चीज है, बट उसके साथ साथ तुम्हें ये करने की जरूरत है। और मुझे एक बात बताओ, क्या कोई भी चैप्टर हो, कोई भी टॉपिक हो, क्या उसको 5-6 आवर्स में कंप्लीटली उसके सारे क्वेश्चंस को कंप्लीटली उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया जा सकता?
बिल्कुल सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए तुम्हें पहले सैटरडे को या छुट्टी से एक दो दिन पहले इस चीज को देखना पड़ेगा कौन सा टॉपिक मुझे इस बार छुट्टियों में करना है। तुम्हारे स्कूल से एकेडमिक कैलेंडर मिलते हैं, हेवन संडे, तो तुम एक पूरे मंथ का ये प्लान ही बना लो। यस, मंथ में मान लो इस दिन छुट्टी है, इस दिन मुझे ये वाला टॉपिक नंबर वन करना है, ये वाला टॉपिक है, ये वाले दिन छुट्टी है, टॉपिक नंबर टू करना है इस बुक का या इस बुक से, इस सब्जेक्ट से, यहाँ से ऐसे करना है। इसकी जब लिस्ट तुम्हारे पास रहेगी ना, तुम्हें पहले ही पता रहेगा कि अगला वाला जो संडे है उस दिन हमें ये करना है। अदरवाइज अगर तुम छुट्टी वाले दिन ये सारी चीजें प्रिपेयर करने बैठोगे तो तुम्हारा पूरा का पूरा टाइम वेस्ट हो जाएगा और तुम छुट्टी पूरी तरह से बर्बाद कर दोगे। तो मेक श्योर जो तुम्हारा छुट्टी का दिन होता है गाइस, इसको 100% यूटिलाइज करो ताकि तुम्हारे 95 प्लस आ पाए तुम्हारे एग्जाम में गाइस। बात समझ में आई? बढ़ते हैं आगे वाले टॉपिक की तरफ। अब आता है यूज स्मॉल टाइम्स। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर तुम्हारा गोल बड़ा है तो तुम्हारे छोटे-छोटे टाइम्स को भी मैनेज करना पड़ेगा। समझ में आई बात? अगर तुम्हारे गोल्स बड़े हैं तो तुम्हारे छोटे-छोटे टाइम को भी मैनेज करना पड़ेगा। सपोज तुमने स्टडी की और स्टडी करके देन तुम उठे, टीवी देखे थोड़ी देर, फिर छत पे टहलने गए। तुमने टीवी देखकर अपना एंटरटेनमेंट कर लिया, लेकिन फिर भी तुम्हें मूड फ्रेश करने के लिए छत पे जाना है। इसके लिए तुम्हारे पास एक बहुत जरूरी चीज होनी चाहिए जो मेरे पास है, that is called pocket notes. Yes, इसकी जगह तुम मोबाइल का भी यूज कर सकते हो, बट मैं प्रेफर करूंगा कि ये पॉकेट नोट्स का यूज करना। सबसे पहले इसको यूज कैसे करते हैं? तुम कभी भी कोई टॉपिक स्टडी कर रहे हो, कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, उसके इंपॉर्टेंट टर्म्स, फॉर्मूले, कुछ भी जो तुम्हें टफ लग रहे हो उसको इसमें नोट कर लो। नोट कर लिया, नोट करने के बाद इसको हमेशा अपने साथ कैरी करो। जब भी तुम इसको कैरी करोगे, कोई टॉपिक या कुछ भी, कहीं भी 10 मिनट के लिए भी बैठे हो, इसको खोला एंड अपने फॉर्मूले को रिवाइज कर लिया। अब 10-15 मिनट में स्मॉल टाइम का मतलब क्या होता है? 10 या 15 मिनट्स। इसमें तुम पूरा टॉपिक तो रीड नहीं कर सकते, लेकिन हाँ तुम अपना प्रॉपर रिवीजन कर सकते हो। यस, कुछ भी एक टॉपिक लर्न कर सकते हो, टॉपिक इन द सेंस कोई फॉर्मूला या कोई कॉन्सेप्ट लर्न कर सकते हो। तो उससे बेस्ट तरीका की नोट्स है, और की नोट्स से तुम्हारे पास हर वो चीज तुम्हारे हमेशा पॉकेट में रहेगी जो तुम्हें टफ लगती है। और धीरे धीरे इनको रिवाइज करते समय, सपोज करो तुम किसी के घर चले गए, वहां पर सब लोग, तुम्हारे मदर फादर सब लोग बैठ के किसी न किसी से बात कर रहे हैं, तुमसे बात करने वाला कोई नहीं है। या तो तुम मोबाइल चलाओगे या उनके घर पे टीवी देखोगे, दैट्स इट. इससे अच्छा है तुम पॉकेट नोट्स निकालोगे और अपनी सारी चीजें रिवाइज कर लोगे गाइस। बात समझ में आई? इतनी सी बात है। अपने स्मॉल टाइम्स को अगर तुम प्रॉपरली यूज कर लेते हो तो याद रखना तुम लाइफ में बहुत बड़े-बड़े गोल्स भी इजीली अचीव कर लोगे। बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं गाइस। तो मैंने इस पूरे सिनेरियो में, पूरे इस वीडियो में जितनी भी बातें बताई हैं, उन पूरी बातों को अगर तुम अपने डेली लाइफ में अडॉप्ट कर लेते हो और अपने टाइम का पूरा यूटिलाइजेशन करते हो, तो तुम्हें याद रखना 95 परसेंट प्लस गेन करने से कोई भी नहीं रोक सकता गाइस। और ये मेरा प्रॉमिस है, करके देखो और फिर मुझे वीडियो में बताना कि कमेंट में बताना कि यस सर थोड़ा तो अफेक्ट आया है, मुझे अब और ज्यादा टाइम मिलने लगा है स्टडी की आपकी वीडियो को देखने के बाद गाइस। और जो मैंने बुक्स बताई है उसका लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और प्लस मैं फर्स्ट कमेंट में पिन भी कर दूंगा गाइस। ओके, तो मेक श्योर वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि सारे बच्चों की हेल्प हो। सिर्फ अकेला पढ़ने से कुछ भी नहीं होगा, हम पढ़ेंगे और दूसरों को भी सपोर्ट करेंगे गाइस। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Till then don't forget to like, share and subscribe और कमेंट करके बताना कि वीडियो तुम्हें कैसा लगा गाइस। Good luck.